Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की collective reading है और आज का हमारा टॉपिक है whattheydontwanttotellyou. सो वो आपको क्या नहीं बताना चाहते हैं, क्या चीज़ें वो आपसे छुपाना चाहते हैं, आज की रीडिंग में हम ये जानेंगे। सो आई थिंक ये थोड़ा सा डिफरेंट टॉपिक है। <clears throat> लेट्स फाइंड आउट कि आपके पर्सन आपको क्या नहीं बताना चाहते हैं। सो फ्रेंड्स, रिगार्डलेस आपकी जो भी सिचुएशन है आपके पार्टनर के साथ, सबके लिए ये रीडिंग ओपन है और बिल्कुल टाइमलेस है। जब भी आपकी नज़र से गुजरेगी आपका उस वक्त का मैसेज होगा। सो, शुरुआत से पहले मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताएंगे, आपकी फाइनल डेस्टिनेशन सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है, इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, थैंक यू सो मच। आप सब लोगों ने मुझे जितना प्यार दिया है और सपोर्ट किया है, I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. So अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर, आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। सो, अब हम स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग और देखते हैं कि आपके पर्सन आपको क्या नहीं बताना चाहते और क्यों नहीं बताना चाहते। सो, सबसे पहले है हमारे पास knight of pentacles, page of swords, four of swords. वो क्या नहीं बताना चाहते और क्यों नहीं बताना चाहते। टू ऑफ वॉन्ड्स। सो कोई डिसीजन है जो वो फ़िलहाल नहीं लेना चाहते हैं। उनके ऊपर बहुत सी मे बी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं और शायद उन्होंने आपको ये बात नहीं बताई हुई है। फाइव ऑफ सोर्ड्स, ये इंसान बहुत ज़्यादा परेशान दिखाई दे रहे हैं। Wheel of fortune and strength and ace of wands. Bottom of the deck पर हमारे पास है ten of cups. Okay, this is something about commitment. अब आप लोग कहेंगे कि मैं ये क्यों कह रही हूँ, क्योंकि अक्सर आप लोग कमेंट सेक्शन में कहते हैं कि आप शादी का ही जिक्र क्यों करती हैं। अब टेन ऑफ कप्स शादी, फुलफिलमेंट, कंप्लीशन का कार्ड है। सो ये शादी के बारे में, कमिटमेंट के बारे में भी बताता है कार्ड। सो यहाँ पर टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, लियो बहुत स्ट्रॉन्ग है, सेजिटेरियस, लीब्रा, एक्वेरियस, ये स्टार साइंस हैं। लेकिन मैं हमेशा आपसे ये कहती हूँ कि आपने एनर्जी पे फोकस करना है। अगर एनर्जी आपसे मैच करती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। सो, क्या नहीं बताना चाहते हैं आपके पर्सन आपको? आई रियली फील कि ये इंसान बहुत परेशान है। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि वो अपनी परेशानी आपसे शेयर नहीं करना चाहते हैं। इसके बहुत से रीज़न्स हो सकते हैं। एक मेन रीज़न ये हो सकता है कि वो आपको परेशान नहीं करना चाहते हैं। मे बी वो हमेशा आपको ये दिखाते हैं कि वो बहुत स्ट्रॉन्ग हैं। <clears throat> वो सिर्फ आपको अपना स्ट्रॉन्ग इमेज, हैप्पी इमेज दिखाना चाहते हैं। हमेशा उनकी कोशिश होती है कि उनको देखकर आप सैड ना हो।
उनको देखकर आप मायूस ना हो, इसलिए शायद वो अपना हैप्पी फेस आपको दिखाते हैं। ये इंसान, इनके ऊपर बहुत सी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं मे बी, और आपको ये बात नहीं पता है। आपको मे बी ऐसा लगता है कि ये इंसान अपनी लाइफ में बहुत खुश हैं और इनकी हर चीज़ बिल्कुल ठीक है, ये आपसे बहाने करते हैं या आपसे झूठ बोलते हैं कुछ चीज़ों के बारे में। I feel कि ये इंसान, इनकी ज़िंदगी में काफ़ी ज़्यादा और परेशानियां हैं और काफ़ी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं जो उन्होंने आपके साथ शेयर नहीं की हुई हैं। आपको ऐसा लगता है, फॉर एग्ज़ाम्पल में भी अगर आपके पर्सन बिल्कुल अकेले रहते हैं, आपको ऐसा लगता होगा कि ये तो अकेले रहते हैं, इनके ऊपर तो कोई ज़िम्मेदारी नहीं है, बट स्टिल उनके ऊपर कुछ ज़िम्मेदारियां हैं। I don't know वो क्या है, बट कुछ ना कुछ ज़िम्मेदारियां उनके ऊपर हैं जो उन्होंने आपके साथ में भी शेयर नहीं की हुई हैं और वो आपके साथ में भी शेयर नहीं करना चाहते हैं। वो यही चाहते हैं कि आप उनके बारे में ये समझें कि वो एक बहुत हैप्पी इंसान हैं और वो आपको भी खुश रख सकते हैं। कहीं ना कहीं ये इंसान बहुत ज़्यादा डरते हैं, दिल ही दिल में बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं कि वो आपको खुश रख पाएंगे या नहीं। स्पेशली अगर आप मेल के लिए देख रहे हैं ना ये रीडिंग, फ़ीमेल भी हैं तो वो बहुत ज़्यादा परेशान रहती हैं कि आपको वो खुश रख पाएंगी या नहीं। सो, आपको पता है जेंडर स्पेसिफिक नहीं होती हैं ये रीडिंग्स, तो वो आपको क्या नहीं बताना चाहते हैं। I feel कि ये इंसान, इनको टाइम चाहिए है कोई भी डिसीजन लेने के लिए। अगर तो लिटरली कुछ लोगों के लिए शादी या कमिटमेंट सेटल डाउन होने के हवाले से कोई डिसीजन है तो आपके पर्सन को बहुत ज़्यादा अभी टाइम चाहिए है डिसाइड करने के लिए। वो ये बात आपको नहीं बताना चाहते हैं। मे बी वो हमेशा आपसे ही बोलते हैं कि हम बहुत जल्दी कर लेंगे, वो बहुत जल्दी फ़ैसला कर लेंगे, वो आपके साथ रहने का फ़ैसला कर चुके हैं, आप उनको कंप्लीट करते हैं। मे बी वो हमेशा ये बातें आपको कहते रहते हैं, बट हकीकत यह है कि उन्होंने आपको ये नहीं बताया है कि वो स्लो जाना चाहते हैं और उनके नज़दीक अभी वो रेडी नहीं है और अभी भी वो सोच रहे हैं, डिसीजन अभी भी उन्होंने नहीं लिया है, अभी भी उन्होंने अपना माइंड मेकअप नहीं किया है। क्योंकि ये चीज़ें अगर वो आपको बताएंगे तो आप लोगों की फ़ाइट हो जाएगी। इसलिए ये इंसान आपको ये नहीं बताना चाहते हैं कि उन्होंने अपना माइंड अभी तक मेकअप नहीं किया है, अभी भी वो बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, अभी भी वो इस प्रोसेस में हैं कि वो क्या करेंगे next, right. But I do feel कि इवेंचुअली ये इंसान इस नतीजे पर पहुंचेंगे कि आप उन्हें कंप्लीट करते हैं, आपके साथ वो कंप्लीट हैं, आपके साथ उनकी हैप्पीनेस है, फुलफ़िल करता है ये कनेक्शन उनको, बहुत ज़्यादा इमोशनल फुलफिलमेंट महसूस करते हैं, एक पैशन, हैप्पीनेस, स्पार्क सब फील करते हैं वो। I also feel कि इंसान इनके जहन में कोई आइडिया आ रहा है, नया आइडिया, क्रिएशन, कोई, मुझे ऐसा लगता है कि बैकग्राउंड में कुछ चल रहा है, मे बी उनकी फैमिली में, घर में कुछ ना कुछ चल रहा है जो वो आपको नहीं बताना चाह रहे हैं। और वो सब कुछ मैनेज करने के बाद जब कोई आइडिया उनको आएगा, जब वो सब कुछ प्लान कर लेंगे, फिर वो आपसे डिस्कस करेंगे। मुझे ऐसा लगता है कि कुछ लोगों के लिए लिटरली लाइक ये शादी के हवाले से ही कोई प्लानिंग आपके पर्सन कर रहे हैं जो वो आपको नहीं बताना चाहते हैं, because इस वक्त चैलेंजेस हैं, इस वक्त रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी हैं, कोई फैमिली प्रेशर भी हो सकता है, फैमिली के साथ फ़ाइट भी हो सकती है, और ये सारी चीज़ें वो आपको नहीं बता रहे बिकॉज़ आप और ज़्यादा क्वेश्चन करेंगे, फिर आप दोनों की फ़ाइट्स होना शुरू हो जाएंगी, इसलिए ये इंसान आपको ये चीज़ें नहीं बताना चाहते हैं। कुछ लोगों के लिए लिटरली ये सिचुएशन है। अब कुछ लोगों के लिए ये हो सकता है कि आपके पर्सन की फाइनेंशियल सिचुएशन थोड़ी सी ख़राब चल रही है, उस वजह से वो बहुत परेशान हैं, they really need to work on their goals. तो कुछ गोल्स भी हो सकते हैं आपके पर्सन के, और ये भी हो सकता है कि ये इंसान अब्रॉड जाने का सोच रहे हैं। सो डिफरेंट आपके पर्सन के जहन में प्लानिंग चल रही है, डिफरेंट चीज़ें चल रही हैं जो वो आपको नहीं बताना चाह रहे हैं। अगर ये इंसान समटाइम्स लॉस्ट होते हैं, आपसे डिस्टेंट होते हैं, आपकी ज़्यादा बात नहीं हो रही होती है, उस वक्त ये इंसान बहुत ज़्यादा चीज़ें सोच रहे होते हैं। आई रियली फील कि ये इंसान, इनके जहन में एक टाइम में बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं, चार पांच चीज़ें चल रही हैं। अच्छा अगर ये ना हुआ तो ऐसे करना पड़ेगा, अगर ये ना हुआ तो इस चीज़ पे फोकस करना पड़ेगा। तो ये चीज़ें वो आपको नहीं बताना चाहते हैं। और अब्रॉड जाने का भी उनके जहन में चल रहा है कि मुझे चले जाना चाहिए। मे बी कुछ लोगों का ऑलरेडी लॉन्ग डिस्टेंस कनेक्शन है, but for others I feel कि मे बी आपके पर्सन अब्रॉड जाना चाहते हैं और मे बी उनको पहले ऑब्वियसली अकेले जाना होगा, तो वो आप आपसे शेयर नहीं करना चाहते हैं ये बात, क्योंकि आप एकदम से परेशान हो जाएंगे। वो अगर नहीं भी जाएंगे तो आप परेशान रहेंगे और इसलिए वो आपको ये बात नहीं बताना चाहते हैं। सो डिफरेंट चीज़ें इस वक्त आपके पर्सन के जहन में चल रही हैं। आई डू फील कि इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि जो भी उनके जहन में प्लानिंग्स हैं, जो गोल्स हैं, वो कंसिडर कर रहे हैं साथ साथ कि आप भी उनके साथ हो इस रिलेशनशिप में, तो जो भी वो फ़ैसला करेंगे वो अकेले नहीं कर सकते हैं। जो भी वो फ़ैसला कर लेंगे, अपना माइंड मेकअप कर लेंगे, वो आपको ज़रूर कॉन्फिडेंस में लेंगे और तब बताएंगे जब वो अपनी पूरी प्लानिंग कर चुके होंगे। सो, आपके पर्सन के दिलो दिमाग में कुछ प्लानिंग चल रही है। ये इंसान आजकल परेशान है बहुत ज़्यादा, चीज़ों का प्रेशर ले रहे हैं, कोई फ़ैसला करना चाह रहे हैं, फ़ाइनल डिसीजन में भी उनको अपनी लाइफ में अब एक फ़ाइनल फ़ैसला करना है, चेंज चाहिए है उन्हें, और उसी के लिए वो डिसाइड कर रहे हैं कि अब मुझे नेक्स्ट क्या करना है। और यही शायद वो भी आपसे शेयर नहीं कर रहे हैं क्योंकि वो आपको परेशान नहीं करना चाहते हैं। So let's see more friends. आप लोगों ने अगर मुझे मेरे सेकंड चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया तो आप लोग कर लीजिए। मिस्टिक 1111 सेकंड चैनल का नाम है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, ज़रूर देखिएगा। स्पेशली अगर आपको पिक ए कार्ड रीडिंग्स पसंद है। मार्च 2024 की टैरो प्रेडिक्शन उस चैनल पर आ चुकी है, ज़रूर देखिएगा। लेट्स सी आपके पर्सन क्या नहीं बताना चाहते हैं आपको। वन मोर कार्ड स्पिरिट, वो क्या नहीं बताना चाहते। ओके, ये हम नहीं लेंगे और ये बाकी हम रख लेंगे। सो, हमारे पास आ गया है थ्रोट चाक्रा। यस, ये इंसान बताना भी चाहते हैं लेकिन नहीं बोल पाते हैं, ब्लॉक है ये आप इनका throat chakra. We have hope, फिर ये आया था prosperity begins, trapped in fear and emotional withdrawal. So ये जो फियर वाली बात है, ये पहले भी फियर हाईलाइट हो रहा था। नंबर एट किसी के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, नंबर फाइव हो सकता है important, and number ten, ten ten भी हमारे पास आया है। कंप्लीशन का नंबर है, ये भी टेन है, तीन बार टेन आया है हमारे पास। सो आई डू फील वही जो मैं अभी आपसे बात कर रही थी कि ये इंसान आपसे डिस्टेंट हो जाते हैं, इमोशनली दूर हो जाते हैं आपसे अक्सर, क्योंकि ये सोच रहे होते हैं, प्लान कर रहे होते हैं और फियर है क्योंकि क्योंकि उनको एक इनसिक्योरिटी है, उनको एक डर है कि अगर वो खुशी ना दे पाए आपको, अगर वो अच्छी लाइफ ना दे पाए आपको। और देखिए दोनों का नंबर एट है, ये भी नंबर एट है। सो आई रियली फील कि ये इंसान परेशान है आजकल बहुत ज़्यादा, और मुझे लग रहा है कि वो अपनी परेशानी आपसे छुपा रहे हैं। इसके अलावा कुछ और चीज़ें भी हो सकती हैं जिनका ताल्लुक आपसे नहीं है। मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं कि जो उनकी पर्सनल लाइफ में चल रही हैं, मे बी उनके घर वालों से रिलेटेड, उनके और सिबलिंग्स से रिलेटेड कुछ चीज़ें चल रही हैं जिसकी वजह से ये इंसान बहुत परेशान है। मे बी उनके सिबलिंग्स में से आ, किसी की शादी हुई भी है और वो थोड़े प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं अपनी मैरिड लाइफ में, तो उसको लेकर भी ये इंसान काफ़ी ज़्यादा परेशान है कि उनको कैसे वो इस टेंशन में से निकालें। कुछ और चीज़ें भी हो सकती हैं, उनके पेरेंट्स से रिलेटेड कुछ चीज़ें हो सकती हैं जिसकी वजह से ये इंसान बहुत ज़्यादा परेशान है और वो आपको नहीं बताना चाह रहे हैं। आई फील कि वो कंफर्टेबल नहीं हैं बताने में। मुझे ऐसा भी लग रहा है कि आपके पर्सन वैसे भी एक ऐसे इंसान है कि जो कंफर्टेबल फील नहीं करते हैं बहुत ज़्यादा ओपन अप होने में, राइट? यानी बहुत ज़्यादा वो अपने इमोशंस और अपनी फीलिंग्स शेयर नहीं करते हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि आम तौर पर भी ये इंसान छुपा नहीं रहे होते हैं कोई चीज़, बस वो बोलते ही ज़्यादा नहीं हैं। आई फील ये इंसान बहुत ज़्यादा नहीं बोलते हैं और बहुत ज़्यादा कम्युनिकेट नहीं करते हैं ये इंसान, इसलिए भी यहाँ पे थ्रोट चाक्रा आया है। सो आई फील कि इस कनेक्शन को लेकर उनके बहुत प्लान्स हैं और ये प्लान्स भी वो आपके साथ शेयर नहीं करें। बड़े पॉजिटिव प्लान्स हैं बेसिकली उनके, बट कुछ चीज़ें हैं जो उनको परेशान कर रही हैं, जिसकी जो फियर्स हैं उनके बेसिकली, और कुछ और पर्सनल चीज़ें भी हैं उनकी लाइफ में जो चल रही हैं जो वो आपको नहीं बताना चाह रहे हैं। Let's find out more. So अगर आपको ये लग रहा है कि ये इंसान आप दोनों के बारे में नहीं सोच रहे हैं और प्लान नहीं कर रहे हैं, ये इंसान छुप छुप के प्लानिंग करते हैं और वो ये बात आपको नहीं बताना चाहते। आई ऑल्सो फील ये इंसान आ, बहुत ज़्यादा फैंटेसाइज करते हैं आप लोगों के कनेक्शन को, इवन मैरिज को, यानी शादी के दिन को बहुत ज़्यादा ये इंसान फैंटेसाइज करते हैं कि क्या होगा, हमारी फैमिली कैसी होगी, कैसे हमारी ज़िंदगी होगी, और ये चीज़ वो आपको नहीं बताते हैं। लेट्स सी मोर, और क्या नहीं बताते हैं वो आपको, क्या नहीं बताना चाहते। तो ये इंसान प्लानिंग करते हैं, सब सोचते हैं।
उनके पेरेंट्स से रिलेटेड कोई ट्रॉमा हो सकता है, या यूँ कह लीजिए कि उनके पेरेंट्स के दरमियान बहुत ज़्यादा फाइट्स उन्होंने देखी हैं बचपन से अभी तक, और इस वजह से भी कुछ फियर्स हैं उनके। We have express your love. So I do feel ये जो ये कार्ड आया यहाँ पर, वो एक्सप्रेसिव नहीं है, वो नहीं बताना चाहते हैं बिकॉज उनको सेफ फील नहीं होता है बेसिकली। ओके, ये आ गया ना हमारे पास एक मेन मैसेज जो जिसका ताल्लुक आपसे है डायरेक्टली। उनको सेफ फील नहीं होता है, वो इसलिए ओपन अप नहीं होते हैं completely. And then unrequited love. Okay, so उनको ऐसा लगता है कि जब वो आपके साथ शेयर करेंगे अपनी फीलिंग्स, आपको बताएंगे, तो आप उनसे प्यार करना छोड़ देंगे, आप उनसे दूर हो जाएंगे। उनके जहन में ये एक लिमिटिंग बिलीफ है with this trapped in fear. I think ये एट ऑफ सोर्ड्स है। सो आई फील के ये उनके जहन में एक लिमिटिंग बिलीफ है जिसका ताल्लुक हकीकत से नहीं है। उनको ऐसा लगता है कि अगर आप से वो एक्सप्रेस करेंगे, प्यार जब भी एक्सप्रेस किया जाता है तो सामने वाला आपके प्यार का फ़ायदा उठाता है, आपको छोड़कर चला जाता है, प्यार ख़त्म हो जाता है, रिश्ते ख़राब हो जाते हैं जब आप एक्सप्रेस करते हो। मे बी उन्होंने अपने पेरेंट्स में ये चीज़ देखी या कहीं और भी देखी और उनके पेरेंट्स बहुत ज़्यादा लड़ते थे, इसलिए ये इंसान अपने दिल में रखते हैं, ज़्यादा अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस नहीं करते हैं, नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि नहीं चाहते कि ये कनेक्शन ख़राब हो। बेसिकली तो वो इसलिए नहीं बताना चाहते, इसलिए इतना ज़्यादा एक्सप्रेस नहीं करते हैं बिकॉज़ वो नहीं चाहते हैं कि रिलेशनशिप ख़राब हो या रिलेशनशिप ख़त्म हो, आपसे दूर नहीं होना चाहते हैं बेसिकली। सो ये चीज़ें वो आपको नहीं बताना चाहते क्योंकि ये उनके फियर्स हैं, ये डीप उनके हिडन हैं, ये सारी चीज़ें उन्होंने दिल में छुपाई हुई हैं। सो ये इंसान आई रियली फील के वैसे भी बहुत ख़ामोश रहते हैं, बड़े मिस्टीरियस हैं आपके पर्सन। आई रियली फील के बड़ी मिस्टीरियस सी पर्सनालिटी है उनकी। क्या नहीं बताना चाहते स्पिरिट, वो क्या नहीं बताना चाहते मेरे व्यूअर को? ओके, हमारे पास आ गया है know your worth, keep your standards standards high. इसका नंबर थर्टी सेवन है। आई ऑल्सो फील कि आपके पर्सन को थोड़ा सा ना अम, वो भी रहता है कॉम्प्लेक्स, इसलिए यहाँ पर नो योर वर्थ का कार्ड आया। कहीं ना कहीं उनको ये भी फील होता है कि वो अनवर्दी हैं, वो लवेबल नहीं हैं, और ये बात भी ऑब्वियसली वो आपके साथ कभी भी शेयर नहीं कर पाएंगे क्योंकि आ, उनको फील होता है कि मतलब वो बहुत ज़्यादा उनका कॉन्फिडेंस एकदम ख़त्म हो जाता है। We have unexpected guest, someone will be visiting you soon. So ये बात भी शायद वो आपको नहीं बताना चाहते, लिटरली लाइक हो सकता है कि वो आपसे अनएक्सपेक्टेडली मिलने के लिए आ जाएंगे, और वो आपको ये नहीं बता रहे हैं। ये भी हो सकता है कि वो अपने घर वालों को लेकर आएंगे, आप एक्सपेक्ट नहीं कर रहे होंगे। अनएक्सपेक्टेड गेस्ट्स अचानक से आपके घर में आ जाएंगे गेस्ट्स, यानी कि आपका हाथ मांगने के लिए, लिटरली लाइक कुछ लोगों के लिए ये हो सकता है। बट I feel कि उनको ऐसा भी फील होता है कि आपका उनकी ज़िंदगी में आना बहुत अनएक्सपेक्टेड था। मतलब हो सकता है कि आप किसी ऐसी जगह पर मिले या ऐसे मिले कि जहाँ पर बहुत ऑब्वियस था आप दोनों का मिलना, बट स्टिल अनएक्सपेक्टेड था। अब इसकी एग्जांपल मैं ऐसे दे देती हूँ, जैसे कोई ऐप होती है, डेटिंग ऐप होती है या शादी की मैरिज ऐप होती है बेसिकली, वहाँ से आप दोनों मिल गए, राइट? और वहाँ पे ऑब्वियस था कि यहाँ पे शादी के लिए लोग होते हैं, बट हो सकता है कि आपके पर्सन सिर्फ अपनी लक वहाँ पर ट्राई कर रहे थे, वो रेडी उस वक्त नहीं थे शादी के लिए और आप उनके लिए बड़े अनएक्सपेक्टेड थे, वहाँ से मिल गए, प्यार हो गया और इतना सिग्निफिकेंट कनेक्शन बन गया। ये बहुत स्पेसिफिक मैसेज है, हो सकता है किसी एक इंसान के लिए हो। सो, आपका उनकी ज़िंदगी में आना बहुत अनएक्सपेक्टेड था एंड I feel कि आपके पर्सन ने शायद ये बातें आपसे नहीं शेयर की हैं, क्योंकि फिर आप क्वेश्चन करेंगे कि आप उस ऐप पर थे ही क्यों अगर आपको करना नहीं था, राइट, शादी नहीं करनी थी। तो ये एक एग्जाम्पल मैंने आपको दी है, बट कुछ इस तरह का हुआ ना कि आप लोगों का मिलना ऑब्वियस था, आप लोगों की इंटेंशंस बड़ी ऑब्वियस थी, बट फिर भी अनएक्सपेक्टेड था। सो I feel कि ये जो दूसरा दूसरा मैसेज मैंने आपको दिया है कि हो सकता है कि बहुत अचानक से वो आपसे कहेंगे कि उनके घर वालों ने आना है या आप अपने घर वालों को ले आएँ, कुछ इस तरह का हो सकता है, वाइस वर्सा सिचुएशन हो जाती है। सो, इस वक्त आपके पर्सन के जहन में बेसिकली बहुत सी बहुत सी चीज़ें चल रही हैं, बहुत सी प्लानिंग चल रही है जो वो आपको नहीं बता रहे हैं, और आपके पर्सन ये चाहते हैं कि जब चीज़ें फाइनलाइज हो जाएंगी तो वो खुद ही आपको बताएंगे। आपको खुशी भी बहुत होगी, एक्साइटमेंट भी बहुत होगी, कंप्लीशन, ये देखिए ना, फुलफिलमेंट के कार्ड्स हमारे पास यहाँ पर हैं और प्लानिंग वो अच्छी ही कर रहे हैं आप लोगों ने, आप लोगों दोनों के लिए। बट I also feel, जैसा मैंने आपको बोला, आपके पर्सन वैसे ही I feel के थोड़े से इस तरह के इंसान हैं कि बहुत ज़्यादा बोलते नहीं हैं, शेयरिंग नहीं करते हैं। बाकी I don't feel के कुछ शेडी है जो वो आपसे छुपा रहे हों। आ, सिर्फ और सिर्फ ये है कि जो भी वो प्लानिंग कर रहे होते हैं वो आपके साथ शेयर नहीं करते हैं। सो, अब हम आपके लिए लेटर्स और नंबर्स देखेंगे। येस एंड नो होगा, इसमें आपका नेम इनिशियल आपके पार्टनर का आ सकता है, किसी का पूरा नाम आ सकता है, life path number, house number, car number. Let's see क्या आता है। सो, शुरू करते हैं येस एंड नो से। हमारे पास है Q, N, K, W, U, J, Q, Next है Z R N. So try again आ गया, let's try again. A K W Y one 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 K. So हो सकता है आपके पर्सन आपको कोई सरप्राइज़ देना चाह रहे हों, इसलिए भी आपको वो नहीं बताना चाहते हैं कि वो क्या प्लान कर रहे हैं। सो आपका आंसर यस आया है। ई सेवन सेवन ज़ीरो, अगर तो लॉन्ग डिस्टेंस है तो मुझे लग रहा है कि ट्रैवल करेंगे। C eleven eleven V G L. So आपका आंसर यस आया है। Next is Z H two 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 V P and U. So ये आपके लेटर्स और नंबर्स हैं, देख लीजिए कैसे आपसे मैच करते हैं। और ये आपकी रीडिंग थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जाते जाते मेरी हमेशा आपके लिए दुआ होती है, <clears throat> आप जो भी अपनी लाइफ में मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, न्यू लव, ट्रू लव आपकी लाइफ में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then, love you lots, bye bye.